हेलो दोस्तों, Utkrisht Study Point पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज का और हमारा यह जो वीडियो है वह सौरमंडल Solar System से संबंधित है। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट किया जाता है। तो सौरमंडल, ठीक है, Solar System, तो सूर्य, इसके आठ ग्रह तथा उनके अनेक उपग्रह एक पूरे परिवार की रचना करते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, सौरमंडल कहते हैं। यानी कि उसमें क्या-क्या शामिल है, सूर्य है, ठीक है, उसके बाद ग्रह हो गए, उपग्रह हो गए, यह सब मिलकर क्या करते हैं, एक परिवार की रचना कहते हैं, जिसे हम सौर परिवार भी कह सकते हैं या फिर सौर मंडल कहते हैं। यदि बात करें सौर मंडल का निर्माण 4.6 बिलियन वर्ष पूर्व हुआ था और सौर मंडल में सूर्य, तारा ऐसे खगोलीय पिंड सम्मिलित होते हैं जो गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा उससे जुड़े रहते हैं। ठीक है दोस्तों, सूर्य के द्वारा यह एक दूसरे से कैसे जुड़े रहते हैं, तो दोस्तों यह गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा जुड़े हुए होते हैं। इनमें ग्रह, बौने ग्रह, प्राकृतिक उपग्रह, क्षुद्र ग्रह, ठीक है, उल्काएं, धूमकेतु और खगोलीय धूल आदि शामिल हैं। उसके बाद सौर मंडल में ग्रहों की संख्या पूर्व मान्यता के अनुसार 9 थी और वर्तमान में दोस्तों कितनी है, 8 है। और जो सूर्य से बढ़ती हुई दूरी के क्रम में कैसे है, निम्न प्रकार से हैं। दोस्तों ये जो ग्रह दिए गए हैं वह दूरी के बढ़ते हुए क्रम के अनुसार हैं। तो सबसे पहले जो है बुध है, उसके बाद शुक्र आया, फिर पृथ्वी आए, फिर मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून और प्लूटो। यूरेनस मतलब अरुण ग्रह और नेपच्यून मतलब दोस्तों क्या हो गया, वरुण ग्रह आ गया। उसके बाद दोस्तों हम चलते हैं, क्या हुआ था, एक नोट है उसमें 14 से 25, ठीक है दोस्तों, अगस्त 2006 के मध्य, ठीक है, चेक गणराज्य में संपन्न अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ, ठीक है, 26वीं महासभा की बैठक में प्लूटो को क्या कहा, ग्रहों की श्रेणियों से हटा दिया गया और इसे क्या कर दिया गया, बौने ग्रह में शामिल कर दिया गया। अर्थात नई मान्यता के अनुसार अब दोस्तों क्या हो गया, ग्रहों की जो संख्या हो गई वो 9 से घटकर कितनी हो गई, 8 हो गई। उसके बाद दोस्तों क्या हुआ, अंतरराष्ट्रीय खगोल यूनियन की नई परिभाषा के अनुसार क्या हो गया, वह खगोलीय पिंड कैसे जो सूर्य की परिक्रमा करता है, ठीक है, सूर्य की परिक्रमा जो करते हैं अपने स्वयं के गुरुत्वाकर्षण के लिए पर्याप्त क्या है, पदार्थ है, ताकि द्रव्य पिंड की शक्तियों को वशीभूत कर सकें और जल स्थैतिकी संतुलन बना सके और अपनी परिक्रमा के दौरान क्या करें, किसी भी अन्य ग्रह की क्या करें, कक्षा को ना काटें, ना काटें। तो ग्रह दोस्तों क्या है, ग्रहों से अगर हम बात करें तो वह क्या हो, एक उनमें घनत्व हो, उनका तापमान हो, ठीक है, और वह क्या है, किसी एक दूसरे ग्रह की कक्षाओं को ना काटें, तो उनको क्या कहा गया, ग्रहों की संज्ञा दी गई है। इसको यह क्या है दोस्तों, एक चित्र है जिसके माध्यम से बताया गया है। नेक्स्ट है, ग्रह अपने आकार, संगठन करने वाले पदार्थ, तापमान तथा सूर्य के चारों ओर परिक्रमा की अवधि की दृष्टि से एक दूसरे से क्या होते हैं? अलग अलग होते हैं, भिन्न भिन्न होते हैं। इन भिन्नताओं का मुख्य कारण क्या है? सूर्य से इनकी दूरी होती है। कुछ ग्रह जैसे कि बुध, शुक्र तथा मंगल पृथ्वी की भांति ठोस हैं। इन्हें कहा, क्या कहा जाता है? तो दोस्तों इन्हें पार्थिव ग्रह भी कहते हैं। यदि बात की जाए दोस्तों, इसमें देखो ट्रिक्स, जो ये जो आपका ये डायग्राम बना है सौर मंडल, ठीक है, उसमें ग्रह को दो part में विभाजित किया गया, एक पार्थिव ग्रह, दूसरा गैसीय ग्रह, ठीक है। तो पार्थिव ग्रह में कौन कौन से हैं? बुध आ गया। देखिए तो दोस्तों चार ग्रह जो आगे के चार ग्रह शामिल हैं, बुध, शुक्र, मंगल एवं पृथ्वी। उसके बाद क्या है? बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। इनको क्या कहा गया है? गैसीय ग्रह की दोस्तों संज्ञा दी गई है, इन्हीं को क्लियर किया गया। कुछ ग्रह गैसों के बने होते हैं जिन्हें क्या कहा गया? गैसीय ग्रह कहा गया। इसके अंतर्गत यह चारों ग्रह आ गए। इन्हें बड़े आकार के कारण जोवियन ग्रह कहा जाता है। जोवियन का अर्थ क्या होता है? बृहस्पति के समान होता है। सौरमंडल के सभी आठों ग्रहों में पृथ्वी का घनत्व दोस्तों सबसे अधिक है, 5.5 ग्राम सेंटीमीटर है। अन्य ग्रहों का घनत्व ग्राम सेंटीमीटर में इस प्रकार से दोस्तों बुध का 5.4, शुक्र का 5.2, मंगल का 3.9, बृहस्पति का 1.3, शनि का 0.6, अरुण का 1.2 और वरुण का 1.6, यानी कि शनि का जो है सबसे कम घनत्व है। सूर्य के सौर परिवार के द्रव्यमान का 90.98 भाग अंतर्विष्ट है। सूर्य का द्रव्यमान 1.989 इंटू टेन टू दी पावर दस किलोग्राम है, जो कि पृथ्वी के द्रव्यमान का तीन लाख तैंतीस हजार गुना है। और सौर मंडल में कुल आठ ग्रह हैं, जिसमें से बुध सबसे छोटा ग्रह है, जबकि सबसे बड़ा कौन सा है? बृहस्पति ग्रह है। यदि बात की जाए तो शुक्र क्या है? सर्वाधिक चमकीला ग्रह है। या और दोस्तों शुक्र को क्या कहते हैं? पृथ्वी की जुड़वा बहन भी कहा जाता है। वरुण क्या है? सबसे दूर स्थित है। यह सूर्य की परिक्रमा करने में सर्वाधिक समय भी लेता है। ठीक है दोस्तों, ग्रह अप्रकाशवान होते हैं। इस लाइन का सर दो, दोस्तों जरा डिफरेंस समझिए। अप्रकाशवान का मतलब हुआ कि है उनमें खुद का प्रकाश नहीं होता है, वह सूर्य के प्रकाश से सम, जो क्या है प्रकाशित होते हैं। आकार के अनुसार ग्रहों का अवरोही क्रम दोस्तों, अवरोही मतलब हुआ सबसे बड़ा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा। ठीक है, तो बृहस्पति सबसे बड़ा, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल एवं बुध, यानी कि बुध ग्रह जो क्या है आकार की दृष्टि में सबसे छोटा ग्रह है। द्रव्यमान के अनुसार ग्रहों का अवरोही क्रम देखें तो सबसे ज्यादा द्रव्यमान किसका है? बृहस्पति ग्रह का है, फिर शनि का है, वरुण, अरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल एवं बुध का रहा है। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट point आते हैं सूर्य से दूरी के अनुसार ग्रहों का आरोही क्रम आया, दूरी के अनुसार आया तो बुध दोस्तों सबसे निकट ग्रह है, ठीक है, फिर शुक्र है, फिर पृथ्वी है, मंगल है, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण है। ग्रहों में सर्वाधिक गुरुत्वाकर्षण बल बृहस्पति का होता है, कितना होता है? तेईस दशमलव एक मीटर सेकंड का है। हाइड्रोजन, हीलियम तथा मीथेन गैसें बृहस्पति तथा शनि ग्रहों पर बड़ी मात्रा में विद्यमान होती हैं। सही है, क्योंकि क्या है, बृहस्पति कैसा ग्रह है, गैसीय ग्रह है, इसलिए यहाँ पर यह क्या है, अधिक मात्रा में विद्यमान होती हैं। गोल्डीलॉक्स क्या होता है? तो दोस्तों गोल्डीलॉक्स जोन का आवासीय क्षेत्र भी कहा जाता है। यह किसी तारे के चारों ओर स्थित ऐसा क्षेत्र होता है जहां पर किसी ग्रह की सतह पर तरल पानी होने की उचित स्थिति पाई जाती है। ठीक है दोस्तों, गोल्डीलॉक्स क्या है, एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर क्या होती है, किसी भी क्षेत्र पर तरल स्थिति में पानी पाए जाने की संभावना होती है। हमारे सौरमंडल में गोल्डीलॉक्स जोन का है स्थित एकमात्र जो ग्रह है वह पृथ्वी है, अन्य की खोजी जा रही है। जोन न अत्यधिक गर्म है और ना ही क्या है, अत्यधिक ठंडा है। पोलैंड के खगोल शास्त्री एवं गणितज्ञ निकोलस कॉपरनिकस ने, ठीक है दोस्तों, 1514 ईस्वी में हस्तलिखित पुस्तक लिटिल कमेंट्री में इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था कि जिसमें कहा गया, क्या कहा गया, सूर्य ब्रह्मांड के केंद्र में स्थित है, पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है। उल्लेखनीय है कि छठी सदी में, यह हमें पहले से क्या आता है दोस्तों कि छठी सदी में प्रसिद्ध खगोलीय बारह ने इसमें लगभग एक हजार पूर्व भी ऐसी भविष्यवाणी कर दी थी कि चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर लगाता है और पृथ्वी क्या सूर्य की परिक्रमा करती है। जर्मनी के खगोलविद कौन हुए? जोहान्स केपलर ने ग्रही गतियों के तीन आधारभूत नियमों के जनक हैं। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, इटली के वैज्ञानिक गैलीलियो गैलीली ने गिरने वाले पिंडों के आधारभूत नियमों का निरूपण किया। अंग्रेजी वैज्ञानिक आइजैक न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण तथा गति के तीनों नियमों का प्रतिपादन किया था। दोस्तों जो हमारा सौर मंडल का वीडियो है वो यहीं पर समाप्त होता है। यदि दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। ठीक है दोस्तों, थैंक यू.